इस वर्ष सर्दियों में बारिश और बर्फबारी आशा अनुरूप होने के कारण हिमाचल के ऊपरी क्षेत्र के बागवान काफी खुश थे, लेकिन कुछ समय से लगातार सूखा पड़ने के कारण बागवानों के चेहरे मायूस हो गए थे। सूखे के कारण जहां नए रोपे गए पौधे सूखने लगे थे, वहीं सेब व अन्य फलों को भी सूखे से नुकसान पहुंच रहा था। ऐसे में फलों को बीमारियों से बचाने के लिए फल पौधों में शेड्यूल के हिसाब से की जाने वाली स्प्रे भी नहीं हो पा रही थी। हालांकि इस बारिश को सूखे से निपटने के लिए नाकाफी माना जा रहा है, लेकिन इससे जहां सूखे से हल्की राहत मिली है, वहीं तेजी से बढ़ रही गर्मी पर भी ब्रेक लग गया है, जिसके चलते रामपुर उपमंडल के बागवानों व किसानों ने अपनी राय साझा की।
मैं गांव गोपालपुर का रहने वाला हूँ। ये मेरा बगीचा है। तो मेरे तकरीबन पंद्रह सौ दो हज़ार पेटियाँ होती है, जो इस बार फसल अच्छी है। तो मैं आजकल इसके जो पॉलिनेट पॉलिनेटर है उनकी उनको काट रहा हूँ, काट छाँट कर रहा हूँ, क्योंकि ताकि अगले साल ये दोबारा पॉलिनेटर इसमें फूल लगे और दोबारा से वो परागण ये बनाए हमारा। इससे काफ़ी राहत मिली है, बारिश से काफ़ी हमें राहत मिली है, क्योंकि सूखा बहुत ज़्यादा हो गया था। तो इस वक्त जो भी हमने काम करने थे अब हमारे शुरू होंगे। हमने अब तक स्प्रे नहीं की है, क्योंकि अगर हम कोई इंसेक्टिसाइड डालते हैं उससे जो माइट की प्रॉब्लम आती है, इसलिए जो अब इस बारिश आने के बाद जो है हमारी स्प्रे का जो प्रॉपर शेड्यूल शुरू हो जाएगा।
बारिश आने के बाद अब लगभग बागवान अपने स्प्रे, अपने जो भी कार्यक्रम है कृषि के ये में, तो अब शुरू बारिश आने बाद अब ये शुरू हो, हो गया है। क्या बारिश नहीं हुई थी जिसके कारण सारा कार्यक्रम जो भी है था, स्प्रे थी जो भी है, सारा रुका रुका पड़ा था।
मैं यहाँ के मतलब कोठी का बागवान हूँ, कोठी गांव से। हाँ जी, इस बारी फसल तो बहुत अच्छी है, लेकिन बीच में सूखे की मार पड़ गई थी कुछ हद तक, लेकिन फिर भी अच्छी फसल है। मतलब अभी बारिश भी आ गई और काफ़ी राहत मिली है।
अभी देखा आपने तो कल और परसों बारिश थोड़ी सी हुई है और जिससे थोड़ी सी राहत मिली है, वो भी गर्मी से। जहाँ तक इस बारिश की बात है जो किसानों से रिलेटेड, तो बहुत नुकसान हुआ है। ओला आया है, तूफान आया है बहुत ज़्यादा, मतलब इसने सेबों का, हर फसलों का बहुत ही नुकसान किया है इस बारिश ने और तूफान ने।